Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। आज मैंने स्टॉक चुना है जी एंटरटेनमेंट लिमिटेड यानी ZEEL। आज मैं आप सभी को जी के ऊपर चार्ट एनालिसिस करूंगा बेस्ड ऑन लेवल्स एंड कल के लिए टारगेट प्राइस क्या होना चाहिए मैं आगे चल के वीडियो में बता दूंगा कि आप कहां बाई करें, कहां सेल करें और स्टॉप लॉस कहां लगाए। दोस्तों आप मेरे चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और आपको intraday updates and stock market updates के लिए मेरा telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको इधर डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं। और अब देखिए आज, आज के दिन ZEEL के अंदर इतना फ्लक्चुएशन हुआ है कि हाईली वॉल्यूम ट्रेडेड शेयर हो गया है जी एंटरटेनमेंट लिमिटेड। मैंने मेरे पहले वीडियो में आपको बता दिया था जी एंटरटेनमेंट लिमिटेड 160 और 165 के लेवल्स तोड़ेगा तो हम लोग को ये 180 और 190 के लेवल्स तक जाते हुए दिखेगा। आप मेरे वो, अ, वीडियो नहीं देखे हो तो आप जाके वो वीडियो देख दीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि मैं कहाँ से कहाँ तक इसके अंदर लेवल ब्रेकआउट लगाया था, कहाँ से कहाँ तक ये ब्रेक होगा अपर ट्रेंड जाने के लिए और कहाँ ब्रेकआउट होगा लोअर ट्रेंड जाने के लिए। तो दोस्तों चलिए वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं, डिस्क्लेमर के साथ शुरू करता हूँ। चलिए दोस्तों मैं आज के दिन इसके अंदर क्या-क्या हुआ था मैं आपको बता दूंगा कि लाइन टू लाइन कहां से कहां तक ये स्टॉक जाएगा। तो आप देखिए आज का दिन है ट्वेंटी एट डे है थर्सडे में 2020। ZEEL करंटली ट्रेड कर रहा है 180.70 पर। आज इसने डे हाई बनाया है 189.05 एंड डे लो बनाया है 163.30। आप इधर ही देख सकते हैं इसके अंदर मिनिमम टू मिनिमम 27 या 26 रुपीज़ का फ्लक्चुएशन है दोस्तों, यानी ये डाउन ट्रेंड का फ्लक्चुएशन है, अप ट्रेंड का फ्लक्चुएशन है दोस्तों। आज हम लोग को इसके अंदर मैं आपको दो लेवल इसने ब्रेक करे हैं, वो लेवल मैंने मेरे पहले वीडियो पे बता दिया था। अब मैं इसको भी आपको इसके अंदर बता दूंगा, वो भी इंट्राडे चार्ट में। मैंने मेरे पिछले वीडियो में उसके अंदर ईयरली और मंथली चार्ट के अंदर बताया था। आज इसके अंदर मैं इंट्राडे चार्ट में बता दूंगा कि कल के लिए इसके अंदर क्या कौन से प्राइसेस आएंगे, कहाँ कहाँ से कहाँ तक जाएंगे, मैं आपको आगे वीडियो में बता दूंगा। तो आपको ये वीडियो अंत तक देखना पड़ेगा दोस्तों। आज देखिए इसके अंदर हाईली वॉल्यूम ट्रेड हुआ है दोस्तों विथ बहुत फ्लक्चुएशन के साथ, यानी फ्लक्चुएशन इसके अंदर इतना ज़्यादा हुआ है कि बिड और आस्क में समझ नहीं आ रहा था कि कहाँ बाय करे कहाँ सेल करे। तो मैं मुझको इस ज़्यादा लोगों ने रिकमेंड किया है कि ZEEL के ऊपर बनाई ये वीडियो, तो मैं आज ZEEL के ऊपर वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों। तो आगे बढ़ते हैं। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आप मेरे telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं for intraday live tips and stock market updates के लिए। मैं रेगुलर बेसिस पे इसके अंदर टिप्स देता रहूँगा according to price fluctuation in Nifty 50, Sensex and bank Nifty के अंदर कितने स्टॉक्स हैं, मैं सबके ऊपर इंट्राडे टिप्स देता रहूँगा। इसके अंदर प्राइस फ्लक्चुएशन डिपेंड करता है दोस्तों इंट्राडे खेलने के लिए, वो मैं आपको रेगुलर बेसिस पे अपडेट देता रहूँगा मेरे telegram channel में, तो ज्वाइन करिए मेरा telegram channel.
दोस्तों आज ZEEL के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा फ्लक्चुएशन हुआ है, वो किसी कारण हुआ है, क्यों हुआ है मैं आपको आज के चार्ट में बता दूंगा दोस्तों। आप देखिए इधर इसने एक ही लेवल दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा लेवल नहीं, एक ही लेवल ब्रेक किया है। वो लेवल ब्रेक करने के कारण ही इसके अंदर अपर मूव जाने को देख सकते हैं अपन। ये मेरा वन आवर का कैंडल चार्ट है, आप ऊपर देख सकते हैं। आप देखिए ये लेवल इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट था दोस्तों, ये वाला लेवल जो मेरे पहले वीडियो में आपको बता दिया था, आप जाके वो वीडियो देखिए एक बार, आपको समझ में आ जाएगा मैं कौन से कौन से लेवल्स पे आपको ट्रेड करने के लिए बोल रहा हूँ। वो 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 आते सो हफ्ते में मैंने उसके अंदर शायद बोला था, आते सो हफ्ते या दो वीक के अंदर ये लेवल को ब्रेक करेगा तो ये ऊपर जाता हुआ दिखेगा। और दोस्तों इसके अंदर सेकेंड लेवल है आज का दिन का लेवल 180.60, यानी 180.60 ये पॉइंट दिख रहा है ना दोस्तों, इसके नीचे ये ब्रेकआउट हुआ, यानी ये लेवल को ब्रेकआउट करने की ये कोशिश करेगा दोस्तों। इसके अंदर ही फ्लक्चुएट होता हुआ दिखेगा प्राइस, यानी ये नीचे दिख रहा है ना दोस्तों, ऐसा एक ही जगह पे ये एक ही प्राइस के ऊपर ऐसा फ्लक्चुएट हुआ है ना, ऐसा ही इधर भी फ्लक्चुएट होने को दिखेगा ये शेयर। ऐसा दिख रहा है तो आप इसके अंदर बाइंग साइड यानी होल्ड करके चले दोस्तों कल के लिए 220 लेवल्स के लिए, कल के दिन यानी आते सो महीना हो सकता है ये, या दो हफ्ता तीन हफ्ता विद इन थ्री वीक्स भी हो सकता है दोस्तों। तो जो होल्ड करना चाहते हैं वो होल्ड करके चलिए दोस्तों, और जो बाई करके या शॉर्ट टर्म यानी वन वीक टू वीक के अंदर बेचना चाहते हैं वो भी बेच सकते हैं, पर ये लेवल के अंदर फ्लक्चुएट होते हुए चला तो ही, वरना इसके नीचे जाता हुआ दिखा आपको ये लेवल्स पे तो आप इसके अंदर सेकंड लेवल लगा ले सकते हैं 156 के पास, क्योंकि ये 156 के पास से ही अपर ट्रेंड जाना शुरू हुआ था, यानी फर्स्ट लेवल ब्रेक करके ऊपर जाना शुरू हुआ था। और उसके अंदर मैंने वीडियो में बता दिया था ये मेरा सेकंड लेवल है, ये सेकंड लेवल भी ब्रेक करने से ऊपर जाता हुआ दिखा। ये थर्ड लेवल होगा, ये थर्ड लेवल ब्रेक करके ऊपर गया तो हम लोग को ये शेयर 200 210 के पास दिखाएगा दोस्तों, वरना ये लेवल ब्रेक नहीं कर पाया तो ये डाउन ट्रेंड जाता हुआ दिखेगा। ये मेरा इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा दिखा तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, मेरा telegram channel ज्वाइन करें for intraday live tips and stock market updates के लिए। चलिए दोस्तों आ जाते हैं अपना टारगेट लेवल्स के ऊपर। तो आज का दिन है दोस्तों ट्वेंटी एट्थ मई ट्वेंटी ट्वेंटी थर्सडे है दोस्तों। आज का डे करंटली ट्रेड कर रहा है ZEEL 180.70 पैसा के पास। कल इसके अंदर एक्सपेक्टेड प्राइस हो रहा मेरा अपर ट्रेंड टारगेट के लिए एक्सपेक्टेड प्राइस है। ये मेरा चार्ट एनालिसिस और मैं कैंडल चार्ट के ऊपर जो मैं आपको बताया उसके ऊपर बेस करके बता रहा हूँ दोस्तों। ये मेरा प्रिडिक्शन है 182, 182, 183 के ऊपर ये जाता हुआ दिखा तो आप इसके अंदर बाइंग साइड लेके 186 फर्स्ट टारगेट लगा सकते हैं बाइंग साइड के अंदर। 189 सेकंड टारगेट होगा आपका, 177 स्टॉप लॉस है दोस्तों। स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस के साथ चलिए, मैं मेरे हर वीडियो में बता देता हूँ आप लोगों को। कल के दिन ये शेयर 178, 177 के नीचे जाता हुआ दिखा तो आप इसके अंदर सेलिंग साइड ले, ले सकते हैं। इसका फर्स्ट टारगेट होगा आपका 175, सेकंड टारगेट होगा 173 और स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस के साथ चलिए 184। दोस्तों आपको ये मेरा इन्फॉर्मेशन और एनालिसिस अच्छा दिखा तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे telegram channel को ज्वाइन करें for intraday live tips and stock market updates के लिए। धन्यवाद दोस्तों।